यहाँ पे बात हो रही है SKYWAKER GIBBON के बारे में। ये जो आपको एनिमल फोटो में दिखाई दे रहा है यही है SKYWAKER GIBBON। इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक बार यूपीएससी हुलॉक गिबॉन के बारे में क्वेश्चन ऑलरेडी पूछ चुका है। तो अभी ये न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि दोस्तों ये जो प्रजाति आपको दिख रही है एप की, जो बंदर के आसपास होती है, मतलब उसी की तरह स्पीशी है, ये स्पीशी अभी रिसेंटली म्यांमार में देखने को मिली, जो कि बहुत मुश्किल से दिखाई पड़ती है, तो इस वजह से यहाँ पर ये न्यूज़ में है। अब ये जो एप की स्पीशी अगर आप देखोगे, इसका नाम है SKYWAKER GIBBON। म्यांमार में ऑलरेडी दोस्तों ये प्रजाति बहुत ही ज़्यादा खतरे में है। क्यों? जहाँ पर ये रहते हैं उनका जो एनवायरनमेंट है वो पूरी तरह से यहाँ पर ख़त्म होता चले जा रहा है, पेड़ों की कटाई होने की वजह से, ठीक है, तो इस वजह से यहाँ पर इनको जो पॉपुलेशन है वो भी कम हो रहा है। अब SKYWAKER GIBBON के बारे में जब बात करते हैं तो इनका साइंटिफिक नेम है हुलो टियांगसिंग। IUCN status very very important, यहां से क्वेश्चन बन सकता है। आईयूसीएन के अंदर में इस एनिमल को एंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा हुआ है, यानी इसकी प्रजाति काफी ज्यादा खतरे में है, इस पॉपुलेशन को बचाने की जरूरत है। हैबिटेट की बात करेंगे तो SKYWAKER GIBBON दोस्तों म्यांमार के अंदर में, साउथ वेस्ट चाइना के अंदर में, तो स्पेशली वहां पर एक कह सकते हो गाउली गोंग माउंटेन्स जो हैं वहां पर पाए जाते हैं। जोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन की बात करेंगे तो कई सारी यहाँ पर कह सकते हो जंगल हैं, वहाँ पे ये जो गिबॉन है स्पेशली SKYWAKER GIBBON ये पाए जाते हैं। पॉपुलेशन की बात करेंगे तो चाइना में अभी कम से कम डेढ़ सौ से भी कम यहाँ पर गिबॉन प्रेजेंट होंगे। म्यांमार में कितने प्रेजेंट है अभी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, वैसे ज़्यादा होंगे नहीं ऐसा यहाँ पे बताया जा रहा है। अगर आप देखोगे तो जो हुलॉक गिबो होता है, हुलॉक गिबो की ही यहाँ पर एक प्रजाति है दोस्तों। हुलॉक गिबो की तीन स्पीशी होती है, उन तीन प्रजाति में से यहाँ पर एक प्रजाति ये भी है SKYWAKER GIBBON, ठीक है। बाकी अगर इनका स्लीपिंग हैबिटेट वगैरह देखोगे तो सोने का तरीका कुछ ऐसा है, पेड़ पर यहाँ पर ये सो जाते हैं, पैरों को अपने सीने से चिपटा कर हाथ वगैरह ऐसे फोल्ड करके।